Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. Dear friend, आपके पास एक पेपर है कंटेम्पोरेरी इंडिया एंड एजुकेशन, समकालीन भारत एवं शिक्षा। तो जो ये पेपर है इसके हम कुछ क्या मतलब ten top ten long questions discuss करेंगे। उनको अगर आप पढ़ लेते हैं, आपने मान लिया पूरे साल कुछ नहीं पढ़ा due to due to time issue या अदर प्रॉब्लम्स, स्टूडेंट नहीं पढ़ पाता है, तो आज के अगर आप ये दस क्वेश्चन सिर्फ लॉन्ग तैयार कर लेते हैं तो यहां से आपके लॉन्ग तो तैयार होंगे ही होंगे, प्लस आपके साथ में शॉर्ट क्वेश्चंस भी आपके यहीं से तैयार हो जाएंगे। तो आज की क्लास आपके लिए अमेजिंग होने वाली है, क्लास में लास्ट तक बने रहना, बहुत कुछ समझाने वाले हैं आपको, और सिर्फ क्वेश्चन पर फोकस मत करना, जो मैं बताऊं उस पर भी फोकस कीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय समाज के स्वरूप और विशेषताओं का वर्णन करना है। जो भारतीय समाज का स्वरूप है <coughs> सॉरी, उसकी विशेषताएं और उसका स्वरूप आपको समझाना है। ये बालक के व्यक्तित्व को किस प्रकार प्रभावित करता है। बहुत ही बेहतरीन सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, वैदिक कालीन शिक्षा से आप क्या समझते हैं। बहुत ही डिटेल में मैंने इसको पढ़ाया हुआ है, समझाया हुआ है, इसको आप देख लीजिएगा। आपको एक्स्ट्रा ना मॉडल पेपर पढ़ने की जरूरत पड़ेगी ना किताब पढ़ने की जरूरत, जितना मैंने पढ़ाया हुआ है वैदिक कालीन सिर्फ उतना पढ़ लेना आप। इसकी मुख्य विशेषताओं और उद्देश्यों पर प्रकाश डालिए। वर्तमान समय में, समय में कहां तक उपयोगी है जो वैदिक कालीन शिक्षा है, वह आज के जमाने में कहां तक वो उपयोगी है, कितना उसका इंपॉर्टेंस है, ये भी आपको समझाना है। आगे बढ़ जाते हैं, जितना बता रहे सिर्फ इतना पढ़ लेना। बौद्धकालीन शिक्षा मैंने डिटेल में पढ़ाया हुआ है, आप इसको पढ़ लीजिएगा। इसके उद्देश्य और विशेषताएं भी आपको बतानी है, और शिक्षा व्यवस्था पर जो ये बौद्धकालीन शिक्षा व्यवस्था है इस पर भी आपको प्रकाश डालना है कि किस तरीके की शिक्षा व्यवस्था है। That's a very super important question. अब देखिए यहां पे जितना यहां पे दिया हुआ है ये सारे ही सुपर इंपॉर्टेंट हैं और ये मैंने सारे ही पढ़ाए हुए हैं, लेकिन आप लोग काफी कमेंट कर रहे हैं तो मैं एक बार फिर से ये सारे आयोग पढ़ा दूंगा, और बाकी तब तक के लिए उसका जो पुराने वीडियो है आप उनको देख सकते हैं। मैकाले का विवरण पत्र आप पढ़ेंगे, क्योंकि ये जितने आयोग और पत्र हैं इसमें से कोई भी आ सकता है, दो तीन भी आ सकते हैं, इसलिए ये थोड़ा टफ है आपके लिए, इसको जरूर पढ़िएगा। मैकाले का विवरण पत्र हो गया, वुड का घोषणा पत्र, हंटर आयोग, कोठारी आयोग, लॉर्ड कर्जन की शिक्षा नीति, सैडलर आयोग, सार्जेंट रिपोर्ट, ये सारे बड़े इंपॉर्टेंट है। मैं कोशिश करूंगा कि दो तीन दिन में सारे ही आयोग और रिपोर्ट मैं तैयार करा दूं, फिर से वीडियो आपको दे दूं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैक्षिक अवसरों की समानता से आप क्या समझते हैं। शैक्षिक अवसरों की समानता उपलब्ध कराने के लिए प्रभावी उपाय क्या है। That's a super important, एक से बढ़कर एक क्वेश्चन है। शिक्षा का क्या अर्थ है, मैंने कितना डिटेल में शिक्षा का अर्थ समझाया हुआ है, है ना। एक बार अगर आप वो वीडियो मेरा देख लेंगे शिक्षा का अर्थ वाला, तो फिर दोबारा आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी शिक्षा से रिलेटेड।
यहाँ पे जो ये भारतीय विचारक हैं श्री अरविंद घोष, स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी का जीवन दर्शन और तो महात्मा गांधी जी, इन सभी का आपको जीवन दर्शन पढ़ना है और शिक्षा दर्शन इनका पढ़ लीजिए, क्योंकि अरविंद घोष, स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी, ये तीन ही आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हीं में से कोई ना कोई आपको मिल जाएगा। उसके बाद ये देखिए आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद। I hope कि आपने मेरा ये वीडियो देखा होगा जिसमें सारे आयो, सारे वाद मैंने चार वाद एक ही वीडियो में समझाया हुआ है। इसकी पीडीएफ कल परसों ही टेलीग्राम चैनल पर अपलोड की है, आप वो पीडीएफ पढ़ लेना, बाकी कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। नाइन्थ वन क्वेश्चन है सांख्य दर्शन, योग दर्शन, अद्वैत वेदांत दर्शन, इनका आपको अर्थ, परिभाषा, महत्व और सिद्धांत पढ़ लेना है, इतना ही एनफ होगा। और आज के तीन क्वेश्चन लास्ट, मूल्य शिक्षा की आवश्यकता और महत्व पर एक नजर डालिएगा। ये जो क्वेश्चन है इनकी लैंग्वेज चेंज होकर के आ सकती है, तो उस पर भी आप ध्यान रखेंगे। अगर क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज हो जाती है तो ये ना समझे कि इसका आंसर भी अलग ही लिखना पड़ेगा, आंसर वही होता है। भारत में शिक्षा के प्रजातांत्रिकरण से संबंधित संवैधानिक प्रावधानों की विवेचना कीजिए। नेक्स्ट वन is शिक्षा के सार्वभौमिकरण से क्या तात्पर्य है, यानी कि सार्वभौमिकरण तात्पर्य पूछ रहा है, तात्पर्य में आपको अर्थ परिभाषा, अर्थ और परिभाषा जरूर लिखनी होती है। शिक्षा के सार्वभौमिकरण के कार्यक्रमों की विवेचना कीजिए। डियर फ्रेंड, ये हमारे आज के 12 क्वेश्चंस थे जो सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइए, और जितना मैंने बताया है इसमें से मोस्टली मैंने पढ़ाया हुआ है, बाकी अगर कुछ छूटता है तो मैं फटाफट कंप्लीट करता हूं। और ये मेरा दूसरा चैनल है, इंस्टाग्राम का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, टेलीग्राम जहां से आपको पीडीएफ मिलेगी वहां उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से हमें फॉलो कर लीजिए। Thank you, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।